जय हिंद, सभी साथियों को जोहार। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे झारखंड के सभी महिला पुरुष के तहत नौ नई योजनाएँ बनाई गई है जो कि अभी अभी लागू हुई है। ठीक है साथियों, इस सभी का फॉर्म केवल 15 सितंबर तक ही भरा जा सकता है और बहुत ही शानदार योजना है। आप सभी इसके तहत आवेदन जरूर कीजिए। इसके अंतर्गत आप आवेदन करते हो तो इसका लाभ आपको तुरंत मिलेगा। ठीक है, ये झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत जी के द्वारा घोषित योजनाएँ हैं और जो बहुत ही शानदार सी योजनाएँ यहाँ पर बताई जा रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग इस योजनाओं के बारे में विस्तार से जानेंगे और जानेंगे कि इसके लिए आवेदन करने के लिए कौन-कौन सा कागज लगेगा और इसका लाभ लेने के लिए आपको फॉर्म कहाँ जमा करना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं शानदार तरीके से। तो यहाँ पर शुरुआत करते हैं हम इस योजनाओं के बारे में, पहले आप ध्यान से पढ़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिख रखा है, आ, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार। यहाँ पर कार्यक्रम में शामिल थे सीमा, शामिल हुए सीएम, और अभी ये जो योजना है वो 15 सितंबर तक चलेगी। इसके अंतर्गत नौ योजनाओं का निपटारा तुरंत होगा, नौ योजनाओं से संबंधित समाधानों को तुरंत होगा। तो यहाँ पे पहले पढ़ लेते हैं हेमंत सोरेन जी के द्वारा लिखा गया यह न्यूज या कथन। आदिवासियों मूलवासियों को आगे बढ़ाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है, हेमंत सोरेन कह रहे हैं। यहाँ पे उन्होंने कहा है, मुख्यमंत्री ने गुमला और लोहरदगा जिले के तीन सौ सैंतालीस विकास योजनाओं को दिया तोहफा। तीन सौ सैंतालीस योजनाओं का उन्होंने यहाँ पर तोहफा दिया है। आपकी सोच और जरूरत के अनुरूप बन रही योजनाएँ। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार जो भी योजनाएँ बना रही है वह आपकी सोच और जरूरत को ध्यान में रखकर है। हम अपनी इस योजनाओं के माध्यम से आपको आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि जब आप सशक्त होंगे तो राज्य भी मजबूत होगा। उन्होंने यह भी कहा, यह योजना आपकी सरकार aapke dwar कार्यक्रम में जो भी आवेदन आते हैं उनका भी ध्यान योजनाओं के निर्धारण में किया जाता है, क्योंकि इसमें हमें जनता का वास्तविक हालत की जानकारी मिलती है। ठीक है, आप इधर उधर से करते हो तो थोड़ा सा उसमें समय लग सकता है, लेकिन आप आपकी सरकार aapke dwar कार्यक्रम के तहत इन योजनाओं के लिए आवेदन करते हो तो ऑन द स्पॉट बहुत सारी आपको यहाँ पर सुविधा मिलती है। तो देखिए यहाँ पे क्या-क्या हुआ है। आने वाले पाँच वर्षों में यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि आ-, आपको इतना मजबूत बनाएँगे कि आपको किसी भी मदद मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर उन्होंने गुमला जिले के सिसई प्रखंड अंतर्गत शिवनाथपुर पंचायत के पंडरानी ग्राम में आयोजित चौथे चरण के आपकी योजना आपके सरकार aapke dwar कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है। और उन्होंने आने वाले वर्षों में हर घर में एक वर्ष एक लाख रुपए पहुंचाने का संकल्प लिया है। उन्होंने कहा है, आपकी योजना आपकी सरकार aapke dwar का चौथा चरण अभी चल रहा है। चौथा चरण हर गांव मोहल्ला टोला में शिविर लगाकर आपकी समस्याओं का समाधान किया जा रहा है। वो कहते हैं कि मेरा आपसे कहना है कि आपका अधिकार आपका दरवाज़ा खटखटा रहा है। जिन अधिकारियों को आपने अभी देखा नहीं वो आपके दरवाजे पर पहुंच रहे हैं। तो ये बहुत ही शानदार सी बात है कि आपकी योजनाओं का निपटारन आपके पंचायत, आपके घर में, आपके घर के सामने हो रहा है। तो ये बहुत ही शानदार सी बात है। और यहाँ पर हम बात करें तो कौन-कौन सी योजनाओं के तहत हो रहा है, उन नौ योजनाओं में पहला है मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना। इसके बारे में याद यदि बात करें तो 18 वर्ष से अधिक की बहन बेटियां भी दे सकती है अग्रिम आवेदन। ठीक है, आपके सरकार aapke dwar कार्यक्रम यदि आपके कैंप आपके आसपास लगा हुआ है, आपके पंचायत में लगा हुआ है, तो आप इसके तहत 18 वर्ष की बहन बेटी माँ बहन बेटी भी यहाँ पर भर सकती है आवेदन। मुख्यमंत्री ने कहा कि झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना नारी सशक्तिकरण की दिशा में उठाया गया मजबूत कदम है। इस योजना को लेकर राज्य की बहन बेटियों में अद्भुत उत्साह देखने को मिल रहा है। अभी इस योजना का लाभ 21 से 50 वर्ष की महिलाओं को मिल रहा है, लेकिन योजना के प्रति बहन बेटियों को जबरदस्त उत्साह देखते हुए हमने 18 वर्ष से ही इस योजना का लाभ बहन बेटियों को देने का निर्णय लिया है। इस सिलसिले में जल्द ही नीति बनाई जाएगी, लेकिन मैं राज्य की बहन बेटियों से कहना चाहता हूं कि वे आपकी योजना आपकी सरकार aapke dwar कार्यक्रम के तहत आयोजित शिविरों में अग्रिम आवेदन दें ताकि उन्हें इस योजना का लाभ देने का प्रक्रिया भी आरंभ हो जाए। ठीक है, यानी कि पहला तो है मैया सम्मान योजना में 18 वर्ष से आवेदन शुरू होगा। अबुआ आवास योजना दो हुआ, अबुआ स्वास्थ्य योजना तीन, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना चार, पशुधन विकास योजना पाँच। उसके बाद यहाँ पर बात करें तो जाति आवासीय प्रमाण पत्र भी बनेगा और यहाँ पर नया राशन कार्ड, हरा राशन कार्ड बनेगा। इसके अलावा यदि आप अपने घर में कुआं निर्माण करना चाहते हो तो कुआं निर्माण के लिए भी आवेदन होगा। तो इन सभी के तहत आवेदन होगा और आपको यहाँ पर अप्लाई जरूर करना है। देखिए यहाँ पर गुमला और लोहरदगा जिले को मिली कई सौगातें। मुख्यमंत्री ने आपकी योजना आपकी सरकार aapke dwar कार्यक्रम में गुमला एवं लोहरदगा जिले को कुल एक हजार दो सौ बाईस करोड़ बत्तीस लाख अड़तालीस हजार रुपये की तीन सौ सैंतालीस योजनाओं का तोहफा एवं लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया कर दिया। इसमें गुमला के जिला के यहाँ पर अंतर्गत 636 करोड़ चौहत्तर लाख सत्तावन हजार रुपये की एक सौ उनसठ योजनाओं का उद्घाटन शिलान्यास शामिल है।
जबकि लोहरदगा जिले के अंतर्गत तीन सौ सड़सठ करोड़ छियासी लाख अट्ठाईस हजार रुपए की एक सौ अट्ठासी योजनाओं का उद्घाटन शिलान्यास संपन्न हुआ। इस अवसर पर इन दोनों जिलों के सोलह हजार यहाँ पे एक लाख बासठ हजार सात सौ उनहत्तर लाभुकों के बीच लगभग दो सौ सत्रह करोड़ इकहत्तर लाख सत्रह हजार रुपए की परिसंपत्तियां बांटी गई। इसमें गुमला जिले के अंतर्गत एक लाख पचास हजार छः सौ अठहत्तर लाभुकों के बीच लगभग दो सौ चार करोड़ अट्ठासी लाख अस्सी हजार रुपये एवं लोहरदगा जिले के अंतर्गत बारह हजार इक्यानवे लाभुकों के बीच बारह करोड़ बिरासी लाख रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण हुआ है। तो देखिए, यहाँ पर इस इस वीडियो का मकसद ये निकला कि जब आपकी नौ योजनाओं का ऑन द स्पॉट यहाँ पे आपको सुविधा मिल रहा है। कई सारे माता बहन यहाँ पर कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा मैया सम्मान योजना के तहत आवेदन होने के लिए बहुत सारी चीज़ों को लगता था जो हमारे पास नहीं है, हमारे पास कार्ड नहीं है, राशन कार्ड नहीं है, हमारे पास ये नहीं है। तो बच्चा, तो यहाँ पे साथियों आपको क्या करना है, आपको इन योजनाओं का लाभ लेने के लिए सरकार aapke dwar कार्यक्रम के अंतर्गत आवेदन कर देना है। ठीक है सर, ठीक है माता बहन, आप कर दीजिए। और मईयां सम्मान योजना के तहत यदि आप फॉर्म नहीं भरे हो, 18 वर्ष से तो अभी नहीं भराया है, आपके सरकार aapke dwar कार्यक्रम के अंतर्गत इसके तहत आप आवेदन कर दीजिए। और इसमें आप बिल्कुल भी चूक नहीं कीजिए, अन्यथा वो कहते हैं ना कि पहले आओ पहले पाओ, तो वही सिस्टम यहाँ पर है। आप देख सकते हो कि जो पहले आवेदन किए थे, सही सही आवेदन किए थे, सही सही फॉर्म भरे थे, उन सभी का पैसा घुस गया है। और जो लेट से भरे कि नहीं अभी तो चल रहा है, चलेगा, हम भरेंगे आराम से, उन सभी का अभी दिक्कत हो रहा है। तो बिल्कुल लग जाइए, एक बार आपको पैसे लाने हैं खाते में, उसके बाद सरकार जैसा कह रही है कि यह जो है आजीवन चलेगा, यानी जब तक जिंदा है तब तक चलेगा। पहले तो आपको 21 यहाँ पर 18 से लेकर के 50 साल तक एक हज़ार रुपये प्रति माह मिलेगा। उसके बाद 50 साल के बाद आपको सार्वजनिक पेंशन योजना के तहत फिर से आपको पेंशन मिलेगा जो कि आजीवन चलेगा। तो दोनों तरह से आपको लाभ मिल रहा है, योजना का लाभ जरूर लीजिएगा। धन्यवाद।